ब्रेक के बाद आपका स्वागत हैं दर्मशाला की टपोवन में दिसंबर मा में 9 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक परस्ताबित बिदानसवा सतर को लेकर जीला परशलसर ने तयारियां अरंग कर दी हैं इस बावत उपायुक्त राकिश प्रजापती की अधिक्षता में एक आवशक बैठक भी आयोजित कीगी तथा बिदानसवा परिस्तर में सुविदाओं का जायजाबी लिया गया इस दोरान पुलिस अधिक्षक बीमुक्त रंजन हिमाचल परदेश बिदानसवा के सची यिश्पाल सर्मा उपनिदेशक हर्दियाल भारदुआज अनुबाग अधिकारी राजिंदर ठाकुर सहीत बवीन अधिकारी उपस्तत रहे धर्मशाला के तपोबन में दिसंबर मा में 9 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक परस्ताबी बिदानसवा सतर को लेकर जिला परदेशन ने तैयारियां आरम कर दी है इस बावत उपायुक्त राकेश प्रजपती की अधिक्ष्ता में एक आवशक बैठक भी आयोजित की गई तथा बिदानसवा परिसर में सुविदाओं का जायजाबी लिया गया इस दोरान पुलिस अधिक्षक बिमुक्त रंजन ने हीमाचल परदेश बिदानसवा की स्तचिव यसपाल सर्मा उपनी देशक हरदियाल बारद्वास अनुबाग अधिकारी राजिंदर ठाकुर सहित बवीन अधिकारी उपस्तित रहे उपयुक्तराकिश प्रजपती ने कहा कि 9 दिसम्बर से लेकर 14 दिसम्बर तक बिदानसवा का शीत कालिन सतर आयोजित किया जाएगा इसके लिए सबी विवागी अधिकारियों को आवश्यक परवंद करने की दिशा निर्देश दिये गए है उन्होंने कहा कि बिदानसवा परशर में भी विद्दुत पेजल इत्यादी की आवश्यक शुविदाय उपलत करवाले के लिए विद्दुत तथा आईपीच बिवाग के अधिकारियों को कहा गया है इसके साथ ही ट्रैफिक तथा पार्किंग को लेकर भी आवश्यक कदम उठाये जाएंगे ताकि किसी वी स्तर पर आप जन्मानिस को असुविदा का सामना नहा करना पड़े डिसी कांगडा रखिश परजपती ने बताया कि बिदान सबा का सीथ कालिन सतर 9 से 14 दिसंबर तक टपोवन बिदान सबा में होना है जिसके चलते आज एक बैटक रखी गई थी जिसमें बिदान सबा के सुची भी उपस्तित थे बैटक में सीथ कालिन सतर की तयारियों पर चर्चा की गई सतर के दोरान बिदान सबा के आसपास सफाई वो बिजली पाने की विवस्ता सुचारू रहे इसकी तयारियों को किया जा रहा है कर चर्चा की गई और हमारी पूरी कोशिस रहेगी कि एक बहुत स्मूथ जो बिदान सबा सतर है वो यहां धर मिशाला में संपन हो कितने से किती तरी तक सभी है यह 9 दिसम्बर से 14 दिसम्बर के लिए है और उसी अनुरूप से हम तैरिया कर रहे है किस तरह की तैयारियां सर आप देते हैं किस तरह कर की जा रही है जैसे कि आपको पता है बिदान सबा के आसपास और बिदान सबा के अंदर की जो साब साथा यह उससे रिलेटिड काम रहता है वहां पर सुचार रूसे बिजली फानी की वैस्ता रहे उसका काम रहता है और साथी साथ कुछ लाइटिंग की वैस्ता भी की जाती है उस वक्त ताकि शहर थोड़ा सा सुन्दर दिखाई दे उसके हिसाब से जो तेहरियां थी वो पूर्ण